Z-Test. Z-Test एक पैरामीट्रिक टेस्ट है। पैरामीट्रिक टेस्ट क्या होते हैं? पैरामीट्रिक टेस्ट ऐसे टेस्ट हैं जो कि नॉर्मल डाटा के ऊपर अप्लाई किए जाते हैं। अगर डाटा की डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल है तो उसके लिए हम पैरामीट्रिक टेस्ट अप्लाई करते हैं, और अगर हमारा डाटा स्क्यूड हो तो उस पर हम नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट अप्लाई करेंगे। तो Z-Test एक पैरामीट्रिक टेस्ट की एग्जाम्पल है। अब Z-Test के अंदर हम करते क्या हैं, डी Z-Test कब अप्लाई करते हैं? जब हमने दो सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करना हो तो उसके लिए हम Z-Test का इस्तेमाल करते हैं। अगर हमने दो सैंपल्स के मीन्स को टेस्ट करना है या कंपेयर करना है तो उसके लिए हम टी टेस्ट भी अप्लाई करते हैं। अब Z-Test और टी टेस्ट में क्या डिफरेंस है? अगर हमारा सैंपल साइज 30 या 30 से कम होगा तो हम टी टेस्ट अप्लाई करेंगे, लेकिन अगर हमारा जो सैंपल साइज है वो 30 से ज्यादा होगा तो उस पर हम Z-Test अप्लाई करेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि Z-Test एक ऐसा टेस्ट है जो दो सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करने के लिए इस्तेमाल होता है और उस सूरत में इस्तेमाल होता है जब सैंपल का साइज 30 से ज्यादा हो। उसके अलावा Z-Test के लिए हम ये अज्यूम करते हैं कि जो डाटा की डिस्ट्रीब्यूशन है वो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, और Z-Test के लिए जो डाटा का स्टैंडर्ड डेविएशन है वो नोन होना चाहिए। टी टेस्ट के लिए जरूरी नहीं है कि स्टैंडर्ड डेविएशन नोन हो, अगर वो नोन नहीं भी है फिर भी टी टेस्ट अप्लाई किया जा सकता है, लेकिन Z-Test के लिए प्रेफर किया जाता है कि जो स्टैंडर्ड डेविएशन है उसकी वैल्यू गिवन हो। अब इस स्लाइड के अंदर हम देख सकते हैं कि Z-Test का फार्मूला दिया गया है। इसके अंदर एक्स बार जो कि मीन को रिप्रेजेंट करता है, माइनस म्यू जो कि एक पॉपुलेशन का मीन है, और उसके नीचे sigma divided by n under root, इसको हम स्टैंडर्ड एरर भी कहते हैं। इसीलिए नीचे जो दिया गया फार्मूला है इसके अंदर हमने n divided by n under root को रिप्लेस कर दिया है विद the standard error. अब इस टेस्ट के जरिए हम ये कंपेयर करते हैं, हमारे पास दो पॉपुलेशंस हैं, हम दो पॉपुलेशंस को कंपेयर करना चाहते हैं कि उनकी जो डिस्ट्रीब्यूशन है, उनके अंदर जो डिफरेंस है, उनके जो मीन्स हैं उसमें डिफरेंस है या नहीं। अब यहाँ पे हम ये कंपेयर करेंगे कि एक हमारे पास पॉपुलेशन का मीन है और एक हमारे पास सैंपल का मीन है। हम ये कंपेयर करना चाहते हैं कि सैंपल का मीन और पॉपुलेशन का मीन, उसमें स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट डिफरेंस मौजूद है या नहीं है। तो इसके लिए हमारे पास जो म्यू की वैल्यू है जो कि एक पॉपुलेशन का मीन है वो 100 है। उसके बाद n is equal to 55, n number है, और उसके बाद जो सैंपल का मीन है वो 12 है। अब अगर ये जो गिवन चीज़ें हैं इसको हम फार्मूला के अंदर पुट करें तो फार्मूला के अंदर पुट करने से हमारे पास जो वैल्यू आई वो है माइनस टू पॉइंट सेवन। ये जो हमारे पास माइनस टू पॉइंट सेवन वैल्यू आई है ये हमारी कैलकुलेटेड वैल्यू है, इसको हम z कैलकुलेटेड वैल्यू कहेंगे। अब Z-Test के लिए स्टैंडर्ड रूल क्या है कि अगर हमारा आंसर प्लस माइनस 1.96 की रेंज के अंदर आए तो इसका मतलब ये होता है कि डिफरेंस नहीं है, और अगर हमारा आंसर इस रेंज से बाहर निकल जाए तो इसका मतलब है कि डिफरेंस है। अब अगर हम जो हमारा आंसर आया है और जो स्टैंडर्ड वैल्यू है इसको कंपेयर करें तो हमें ये पता चलेगा कि हमारी जो कैलकुलेटेड वैल्यू थी वो माइनस टू पॉइंट सेवन थी, जबकि जो हमारी स्टैंडर्ड वैल्यू है वो प्लस माइनस वन पॉइंट नाइन सिक्स है। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारी कैलकुलेटेड वैल्यू है वो स्टैंडर्ड वैल्यू की जो रेंज है उससे आउट हो गई। इसका मतलब ये है कि दो पॉपुलेशन जिनको हम कंपेयर करने जा रहे हैं उनके अंदर डिफरेंस मौजूद है। अब हम ये देखते हैं कि हमारी हाइपोथेसिस क्या थी। हमने हाइपोथेसिस अपनी ये बनाई थी कि दो सैंपल्स के मीन्स के अंदर डिफरेंस नहीं है, जबकि जो रिजल्ट है वो हमें ये शो कर रहा है कि दोनों वैल्यूज के अंदर डिफरेंस है, दोनों पॉपुलेशन डिफरेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो नल हाइपोथेसिस थी वो इस Z-Test की स्टैटिस्टिक्स की बेस के ऊपर रिजेक्ट हो गई।